हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम class third English chapter number second, जिसका नाम है smile with a blessing, अर्थात आशीर्वाद के साथ मुस्कुराओ का अध्ययन करेंगे। स्टार्ट करते हैं। सो, चैप्टर का नाम smile with a blessing, मतलब कोई हमें आशीर्वाद दे रहा है और हम smile कर रहे हैं। शुरू कर। An old lady was going to market. एक जो बूढ़ी महिला है वो मार्केट जा रही थी। She was carrying a basket of fruits. उस वह अपने साथ में क्या फलों की टोकरी भी ले जा रही थी। ऑन the way, रास्ते में ही, she stepped on a banana peel. उसने एक केले के छिलके पे कदम रखा एंड फेल डाउन, और वो गिर गई। ठीक है, समझ में आया? ये फलों की टोकरी ले जा रही थी, केले के छिलके पे पाँव रखा और गिर गई। People started laughing at her, और लोग फिर उसके ऊपर हंसने लग गए। किसके ऊपर? उस बूढ़ी महिला के ऊपर। All her fruits scattered on the ground. उसके जो सभी फल थे टोकरी में वो सब ज़मीन पर बिखर गए। ये आप देख सकते हैं। ओके, चलो। Meena helped the old lady to stand. उसके बाद एक मीना नाम की लड़की ने उस बूढ़ी महिला की मदद की खड़े होने में। She picked up all the fruits. उसने, किसने? मीना ने सारे फ्रूट्स उठाए and put them into the basket, और उनको बास्केट में रखा। Meena threw the banana peel into a dustbin. Meena ने जो केले का छिलका था जिस पे पैर रखने से वो बूढ़ी महिला गिरी थी, उस केले के छिलके को डस्टबिन में डाल दिया, मतलब कचरे पात्र में डाल दिया। ओह, thank you so much, may God bless you, said the old lady. उसके बाद जो वो बूढ़ी महिला थी उसने मीना को धन्यवाद कहा, thank you so much, और कहा मे गॉड ब्लेस you, मतलब भगवान तुम्हारा भला करे। तो इस स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें भी हमेशा दूसरों की हेल्प करनी चाहिए, और कोई अगर ऐसे ज़मीन पे गिर जाए तो उसका मजाक बनाने की बजाय उससे उसके उसे उठाने में मदद करनी चाहिए। यही इस स्टोरी की सीख है। नेक्स्ट मीनिंग देखते हैं हम। केयरिंग, किसी वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना। स्टेप्ड, कदम रखा। पील, छिलका। स्कैटर्ड, बिखरना। पिक्ड अप, उठाया। डस्टबिन, कचरा पात्र। blessing, आशीर्वाद। नेक्स्ट हम एक्टिविटीज़ देखते हैं। Tick right against the correct option, मतलब हमें राइट टिक करना है जो भी सही ऑप्शन है उसके सामने। पहला है an old lady was going to, जो बूढ़ी महिला है वो कहाँ जा रही थी? हॉस्पिटल जा रही थी, टेम्पल मंदिर जा रही थी, या स्कूल जा रही थी, या मार्केट। तो वो बूढ़ी महिला कहाँ जा रही थी? मार्केट जा रही थी। तो हमें मार्केट के आगे राइट टिक करना है।
तो ये हमने मार्केट के आगे राइट टिक कर दिया। सेकेंड क्वेश्चन है, the old lady stepped on the peel of. Old lady जो थी, बूढ़ी महिला, उसने किसके छिलके पर कदम रखा था? तो हमने जैसा कि चैप्टर में पढ़ा उसने बनाना के छिलके पे कदम रखा था, मतलब केले के छिलके, तो बनाना को हमने राइट टिक कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, the old lady said to Meena. Old lady ने मीना को क्या कहा था? क्या कहा था? Thank you, क्योंकि उसने उसकी हेल्प की थी। सो हम thank you पे राइट टिक कर देंगे। ओके, बाकी की एक्टिविटीज़ हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अगर आपको समझाने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।